Hi guys, मैं हूं मीरा और आप देख रहे हैं Meerasinghmakeover चैनल। और आज मैं लेके आई हूँ DRY SKIN MAKEUP।
Hi guys, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका Meerasinghmakeover चैनल में। आज मैं लेके आई हूँ DRY SKIN का मेकअप और ये बहुत ही अच्छा मेकअप है। एंड आप देख सकते हैं मैंने DRY SKIN पे किया और ये कितना ग्लो कर रहा है। तो आज ये मेकअप मैं सिखाने वाली हूँ और आज मेरे बिगनर्स के लिए होने वाली है बहुत ही हेल्पफुल क्लास। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना देरी के, let's go.
तो गाइस फर्स्ट आपको करना फेस क्लीन और ये मैंने लिया है, आप देख सकते हैं, बेड वाइप और, और इसको लेके और आप ऐसे ये थ्री फिंगर में ऐसे रैप करेंगे। आप देख सकते हैं, आप डायरेक्ट नहीं लगाएंगे, आप ऐसे थ्री फिंगर में रैप करके उसके बाद आप करेंगे फेस क्लीन। और नोज़ के दोनों तरफ बहुत अच्छे से करेंगे क्योंकि वहाँ पे बहुत ड्राइनेस होती है, तो कई बार स्किन ड्राई हो जाती है तो वो स्किन भी निकल जाएगी। और आपको बहुत अच्छे से देखिए दूसरी साइड से आप करेंगे, अगर उस साइड से आपका डर्टी हो गया है तो, तो आप जब भी, अ, बेड वाइप करते हैं तो आपका यही प्रोसेस है, आप ऐसे फिंगर में लपेट के उसके बाद ही करिए, चाहे क्लाइंट का चाहे अपना। उसके बाद आपको करनी है अच्छे से टोनिंग, क्योंकि टोनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूर, ज़रूरी है। और टोनिंग करने के बाद हम करने वाले हैं मॉइस्चराइज़र। और मॉइस्चराइज़र मैं सीटाफिल का ले रही हूँ, आप कोई भी ले सकते हैं। और विंटर्स में जो ड्राई हो जाती है बहुत स्किन, तो आपको मॉइस्चराइज़र बहुत अच्छे से लगाना है, क्योंकि अगर आप मॉइस्चर अच्छे से नहीं लगाएंगे तो आपकी स्किन बहुत ड्राई रहेगी, जिस पर आपका मेकअप बिल्कुल भी, अ, सेट नहीं होगा और बहुत केकी एंड फटा-फटा सा हो जाएगा। अगेन लगाना है प्राइमर। और गाइस देखिए प्राइमर आप ज़रूर लगाइए, प्राइमर आपको जो सूट करता है वो लगाइए। प्राइमर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर आप प्राइमर नहीं लगाएंगे तो जितने भी ओपन पोर्स हैं वो आपके ब्लॉक नहीं होंगे, बंद नहीं होंगे, तो उस पर आपका कोई भी प्रोडक्ट अच्छे से वर्क नहीं करेगा। और जिनके ओपन पोर्स हैं वो ओपन पोर्स वाला पोर प्राइमर यूज़ कर सकते हैं, उनके लिए वो बेस्ट है। और primer guys oily skin, dry skin, open pores, ये सबके अलग-अलग आते हैं, तो आप जब भी लीजिए तो जाके देख के लीजिए, उस पर लिखा होता है सब कुछ। अगेन मैं करने वाली हूँ, अ, कंसीलर, और ये है देखिए, अ, मेरी कंसीलर पैलेट। और ये कंसीलर पैलेट बहुत अच्छी है, आप कोई भी एक ले लेते हैं, उसमें आपको सारे शेड मिल जाते हैं। और आप देख सकते हैं मैं आज ऑरेंज करेक्टर नहीं लगा रही हूँ, क्योंकि आज मैं नॉर्मली DRY SKIN का मेकअप बता रही हूँ, लेकिन आप ये मेकअप डेली यूज़ में एंड आप ऑफिस गोइंग में भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने सिर्फ टू शेड डार्कर कंसीलर लगा रही हूँ, जहाँ जहाँ भी मेरे हल्के पिगमेंटेशन है तो ये टू शेड डार्कर कंसीलर, अ, लगा रही हूँ मैं। और ये टू शेड डार्कर कंसीलर लेके ही मैं इसी को कर दूंगी अच्छे से ब्लेंड, क्योंकि ऑरेंज करेक्टर नहीं लगा रही हूँ। तो देखिए कभी-कभी हमें ऑरेंज करेक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ती है जब हम बहुत लाइट मेकअप करते हैं, क्योंकि हम बहुत हैवी मेकअप नहीं कर रहे हैं, हम कोई मेकअप ऐसा नहीं कर रहे हैं। लेकिन अगर आप ये वाला मेकअप भी DRY SKIN का नॉर्मल भी आप ऑफिस में भी कर सकते हो, डेली यूज़ में कर सकते हो। नॉर्मली कहीं आप, अ, मॉल वॉल जा रहे हैं, आप कहीं शॉपिंग करने जा रहे हैं, आप घूमने जा रहे हैं, आप किसी नॉर्मल पार्टी में जा रहे हैं डे की, तो आप ये बिल्कुल कर सकते हैं। और ये DRY SKIN का मेकअप अगर इसी प्रोसेस से करेंगे तो आपका ये मेकअप बहुत अच्छा होने वाला है। Then again देखिए मैंने लिया है पीएससी का फाउंडेशन, और पीएससी का फाउंडेशन ड्राई मौसम के लिए बहुत अच्छा है।
ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छा है और ये थोड़ा रनिंग फाउंडेशन है तो ड्राई स्किन पर बहुत अच्छे से जाता है। अगर आप ये वाला यूज़ करना चाहते हैं तो आप अपनी शेड कर लीजिएगा, ये मेरा अपना शेड है। तो आप देख सकते हैं। उसके बाद अगेन आप एक ब्रश की हेल्प से पूरे फेस पे आप अप्लाई करेंगे और जब भी आप फाउंडेशन अप्लाई करते हैं आप ब्रश की हेल्प से अप्लाई कीजिए, लेकिन ब्रश की हेल्प से ब्लेंडिंग अच्छी नहीं होती है। और हमेशा जब भी आप अप्लाई कर लें तो उसके बाद आप एक अच्छा सा ब्यूटी ब्लेंडर लें जो डैम्प होना चाहिए आपका ब्यूटी ब्लेंडर एंड बिल्कुल गीला होकर आपको निचोड़ लेना चाहिए, उसके बाद उससे अच्छे से ब्लेंडिंग करनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं। और फाउंडेशन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप पैक कर लें, आप किसी और ब्रांड का भी ले सकते हैं। लेकिन विंटर्स के जो फाउंडेशन होते हैं वो आप थिक मत यूज़ कीजिएगा, थोड़ा सा रनी यूज़ करिएगा। और अगर रनी ना हो तो आप क्या कहते हैं कि उसमें आप फाउंडेशन ऑयल डाल सकते हैं, बिल्कुल एक ड्रॉप, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा, एक ड्रॉप डाल के उसे भी, उससे भी आप अपना रनिंग फाउंडेशन बना सकते हैं और वो भी आप ड्राई स्किन पे यूज़ कर सकते हैं। और जब भी आप फाउंडेशन लेते हो उस पर लिखा होता है सब कुछ कि ये ड्राई स्किन के लिए है या ऑयली के लिए है, आजकल सब मेंशन होता है। अगेन देखिए मैं ले रही हूँ शुगर का ब्राउन्जर और मैं कर रही हूँ ब्राउन्जर क्योंकि मैं आज क्रीमी कंटोरिंग नहीं कर रही हूँ। और आप अगर आप एक ब्राउन्जर यूज़ करते हैं तो ये एक बहुत प्यारा सा लुक देता है फेस पे, एक सिर्फ शेडिंग देता है और ये शेड बहुत अच्छा लगता है, आप देख सकते हैं। क्योंकि नॉर्मल अगर आप हैवी मेकअप करें तो आप आराम से क्रीमी ब्राउन्जर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसा जो पाउडर ब्राउन्जिंग यूज़ करते हैं तो ये इस स्किन के लिए, इस वेदर के लिए बहुत अच्छा है। आप देख सकते हैं कि मैंने अपना नोज़ पे, चिक्स पे, अपना चिन पे एंड फॉरहेड पे यूज़ कर लिया है, आप देख सकते हैं। और इसको उसके बाद करना है अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड। और आप, मैंने शुगर के लिए आप कोई भी ब्राउन्जर ले सकते हैं जो आपको सूट करता है, ज़रूरी नहीं है कि मैंने ये दिखाया तो आप यही लें। लेकिन अगर आप एक बिगनर्स हैं और आपको खुद से मेकअप करना है या किसी का भी करना है, घर में करना है क्लाइंट का, तो आप अगर नॉर्मल प्रोडक्ट से स्टार्ट करते हैं तो आप ये वाला ब्राउन्जर ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से कर लिया है इसको ब्लेंड। और ब्लेंडिंग गाइस बहुत ज़रूरी है, मैं हमेशा बताती हूँ क्योंकि अगर आप ब्लेंड नहीं करेंगे तो एक हार्श लाइन दिखेगी जो अच्छी नहीं लगेगी। अगेन देखिए मैंने कंसीलर लिया और ये हाईलाइटर कंसीलर है, इसे बोलते हैं हाईलाइट, जो हमारे फेस को इन्हेंस करता है, इन्हेंस करके दिखाता है, हाईलाइट्स देता है, जिससे कि हमारे फीचर्स अच्छे से उभर के आते हैं, दिखते हैं। और ये है स्विस ब्यूटी का, आप चाहे तो फॉर एवर 52 का भी ले सकते हैं, आप एलीगल का भी ले सकते हैं, आप हुडा का भी ले सकते हैं, जितना ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहें। लेकिन मेरे हमेशा यही है कि मेरी मोस्टली क्लासेस बिगनर्स के लिए होती हैं, मेरे मोस्टली मेकअप्स बिगनर्स के लिए होते हैं, क्योंकि मेरा एजुकेशन चैनल है, मेरी जितनी भी चीज़ें बिगनर्स के लिए होती है। तो अगर आप एक बिगनर्स हैं तो आप हमेशा पहले कम बजट से स्टार्ट करिए, क्योंकि स्विस ब्यूटी के प्रोडक्ट भी काफ़ी अच्छे हैं, आप उनसे स्टार्ट करें, वही ले सकते हैं। मैक वैक बहुत ज़्यादा महंगा पड़ जाता है, तो आप ये वाले प्रोडक्ट से अपना मेकअप शुरू कर सकते हैं, अपना काम शुरू कर सकते हैं।
और आप देख सकते हैं मैंने कितने अच्छे से ब्लेंडिंग कर दी है और ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है गाइस, आप देख सकते हैं। और आप खुद देखिए कि फीचर्स कैसे इन्हेंस करके दिखने लग गए हैं। तो यही फ़ायदा है कि कंटूरिंग करने का कि फीचर्स बहुत अच्छे से दिखने लग जाते हैं। तो आप देख सकते हैं अगेन ये अच्छे से ब्लेंडिंग हो गई है। अगेन मैं लेने वाली हूँ लूज़ पाउडर और यह है के ब्यूटी का लूज़ पाउडर। आप चाहें तो नॉर्मली कोई और भी ले सकते हैं, मैं के ब्यूटी का ले रही हूँ। और जब भी आप लूज़ पाउडर लगाते हैं तो आप डायरेक्ट नहीं लगाएंगे, पहले जो भी आपका पिज़्ज़ा पफ है इसमें आ जाता है तो आप पहले अपने हैंड पे उसको अच्छे से डैब डैब करेंगे, अपना डस्ट ऑफ करेंगे, अगेन उसके बाद लगाएंगे, आप देख सकते हैं। और हमेशा जब भी देखा है आपने लूज़ पाउडर लगाने के बाद फेस थोड़ा सा ड्राई हो जाता है। आपने देखा ऐसा लगता है कि आ, बिल्कुल मैटी मैटी सा हो गया है, बहुत मैट हो गया है, जितनी भी शाइनिंग थी वो चली गई है। तो भाई आप फाउंडेशन कोई भी लगा ले, कितना भी रनी फाउंडेशन लगा ले, कितना भी शाइनिंग फाउंडेशन लगा ले, महंगा का महंगा आप हुडा लगा लीजिए, नार्स लगा लीजिए, लेकिन आप जैसी बेकिंग करते हैं ना फेस बाकी ड्राई हो जाता है। उसके बाद शाइनिंग लाने के लिए फेस पे हमें क्या होना था, या तो हम मिस्ट दे सकते हैं या उसके बाद हम जब हाइलाइटर लगाएंगे तो हमारा फेस अगेन फिर शाइन करने लग जाता है। तो दे सकते हैं। ये मैंने आई मैजिक की पैलेट ली है जिसमें मैं लगा रही हूँ ब्लशर, और मैं थोड़ा सा डार्क शेड ले रही हूँ, मैं एकदम पीच या पिंक नहीं ले रही हूँ, तो मैं थोड़ा सा डार्क ले रही हूँ, आप देख सकते हैं। और उसको अच्छे से जब भी आप ब्लशर लगाइए स्माइली करके लगाइए एंड पीछे से लगाना स्टार्ट कीजिए। अगेन ये है नायका का हाइलाइटर, और नायका का हाइलाइटर भी बहुत अच्छा है और आप ले सकते हैं। अगर हाइलाइटर चाहे तो पैक का हाइलाइटर भी बहुत अच्छा है, आप वो भी ले सकते हैं। एंड डियोर का हाइलाइटर भी बहुत अच्छा है, लेकिन मेरे को ये पसंद है और ये बजट में है तो मैंने यही लिया। और आप देख सकते हैं हाइलाइटर लगाना मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, मुझे तो अच्छा लगता है। आप देखिए आपको कैसा लगता है। आप देखिए आपका फेस हाइलाइटर लगाने के बाद ही एकदम से शाइन करने लगा। जैसे आपने देखा था लूज़ पाउडर लगाने के बाद जब फेस बेक कर रहे थे तो एकदम से ड्राई लग रहा था, आप देखिए शाइन करने लगा। और आप थोड़ा सा ऐसे फॉरहेड पे भी लगा सकते हैं एंड लिप्स के ऊपर, चिन पे एंड चिक्स पे हाईलाइटर लगते फेस शाइन करने लग जाता है। अगेन मैं कर रही हूँ अपनी आईब्रोज फिल, और मैं बहुत ही आज हल्का सा आपको मेकअप बता रही हूँ, बस एक ही ड्राई स्किन का मेकअप है। और आप ऐसी करेंगे, जितने कम प्रोडक्ट से यूज़ करेंगे, प्रोडक्ट इन सेंस प्रोडक्ट लगाइए, लेकिन उसका मटेरियल जितना आप कम यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा मेकअप ड्राई स्किन वालों के लिए अच्छा होता है, क्योंकि ड्राई स्किन में बहुत ज़्यादा मेकअप पोत नहीं सकते। और मेकअप किसी भी स्किन पे ज़्यादा पोतना नहीं चाहिए, सब कुछ लगाइए लेकिन क्वांटिटी में लगाइए, नहीं कि आपने लेयर पे लेयर लेयर पे लेयर लगा दी और बिल्कुल बाद में एकदम केकी हो गया। और जिसकी भी ड्राई स्किन है ना उसके फेस पे आप दो तीन लेयर लगाएंगे वैसी केकी हो जाता है फेस। क्यों? क्योंकि वो ड्राई स्किन इतना एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है, तो वो बाद में उस समय आपको लगेगा ठीक है, लेकिन थोड़ी देर बाद ही वो केकी हो जाएगा, क्रैक हो जाएगा, फटने लगेगा। तो आप देख सकते हैं अगेन मैंने आ, लगा रही हूँ, आप देख रहे हैं पूरे लिड पे कंसीलर, और कंसीलर ये बहुत लाइट लगा रही हूँ। अगेन उसको कर रही हूँ ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड। और जब भी आप आई मेकअप करें तो हमेशा ब्लेंडिंग बहुत अच्छी करें, क्योंकि अगर आप आई पे भी ब्लेंडिंग नहीं करेंगे तो आपका आई मेकअप बिल्कुल भी अच्छे से जो भी आप उस पर प्रोडक्ट डिपॉजिट करेंगे वो अच्छे से डिपॉजिट नहीं होगा।
और मूव नहीं करेगा आपका ब्रश, तो याद रखिए। ये है देखिए स्विस ब्यूटी के पैलेट, जिसमें से मैं देखिए ये एक ऑरेंज सा कलर लेने वाली हूँ और मैं इसे देने वाली हूँ अपने पूरे आईलिड पे। आप देख सकते हैं मैं इसे अच्छे से पूरे आईलिड पे दे रही हूँ और एक फ्लफी ब्रश की सहायता से आप देख सकते हैं। और बिल्कुल लाइट मेकअप होने वाला आई मेकअप भी, और ये जितना लाइट होगा उतना अच्छा लगेगा। वैसे भी लाइट मेकअप का बहुत फैशन है, बट किसी किसी को चाहिए होता है, बट ये वाला मेकअप बहुत अच्छा होने वाला है। आप देख सकते हैं मैंने पूरी आईलिड पे एक लाइट सा कलर दे दिया है और ये लाइट सा कलर कितना अच्छा लग रहा है। अगेन मैंने थोड़ा सा कलर और पिक किया है और पिक करने के बाद मैं अगेन थोड़ा सा क्रीज एरिया पे भी दे रही हूँ। सेम वही कलर है, मैंने कोई कलर चेंज नहीं किया है। पहले मैंने पूरा एक लाइट सा उठाया, पूरे आईलिड पे दिया। अगेन मैंने थोड़ा सा उसी का और डार्क पिंक उठाया, पिक करने के बाद मैं उसको थोड़ा सा क्रीज एरिया पे दे रही हूँ, आप देख सकते हैं। इससे क्या होता है, एक आईज की ना एक वो बन जाती है क्रीज एरिया बनने के बाद कि हाँ आई मेकअप लग रहा है। अगेन देखिए मैं मिड में दे रही हूँ एक सिल्वर कलर, और ये सिल्वर बहुत ज़्यादा सिल्वर नहीं है, ये थोड़ा सिल्वर एंड गोल्डन मिक्स है, आप जिसे कह सकते हैं, एकदम वाइट सिल्वर नहीं है। और मैं ये दे रही हूँ सिर्फ आई बॉल पे, ओनली आई बॉल पे, आप देख सकते हैं। और ये कितना लाइट लग रहा है आप देख सकते हैं। और अगर आप ये वाला मेकअप करते हैं ड्राई स्किन पर नॉर्मली तो ये बहुत प्यारा लगता है। और गाइज ये वीडियो देखने के बाद आप करिएगा ज़रूर, क्योंकि अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, करके नहीं देखेंगे तो मज़ा नहीं आएगा। अगेन मैंने लाइनर के साथ आई लैश लगा ली, आप देख सकते हो। और ये आई लैश है पैक की गाइज। और देन मैं काजल लगा रही हूँ, ये काजल है नायका का, आप के ब्यूटी का भी ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप नायका का ये लेते हैं तो आप अगर एक बिगनर है तो आपके लिए बजट में है, आप ये ले सकते हैं। और गाइस आई लैशेस लगाना मैंने अपनी और भी बहुत सारी videos में बताया है, आप जाके वो videos देखिए और उसमें सीखिए। तो मैंने आई लैशेस और ये आई मैजिक की आई लैशेस मैंने लगाई हैं और ये बहुत लाइट है और बहुत अच्छी आई लैश है। ये आप नॉर्मली लगा सकते हैं डे में भी, आप देख सकते हैं कितना प्रीटी लग रहा है आई मेकअप। अगर लगा मस्कारा, मस्कारा है नायका का। और मस्कारा गाइस बहुत अच्छे से लगाना, क्योंकि मस्कारा जब लगता है ना तो आई लैश बहुत अच्छी लगती है। मस्कारा के बिना आई लैश बिल्कुल भी सोनी है, मस्कारा के बिना तो अच्छी नहीं लगती है। आप अपर पे लोअर पे दोनों पे बहुत अच्छे से मस्कारा अप्लाई करना है आपको। अगेन मैं लगाने वाली हूँ लिपस्टिक, और लिपस्टिक में हल्का पिंक कलर देने वाली हूँ लाइट सा, आप देख सकते हैं। आधे लिप पे मेरे <laughs> फाउंडेशन लग चुका है, वो लिप लग ही नहीं रहा कि लिप्स है, अब दिखा कि हाँ। तो मैं पिंक कलर लगाने वाली हूँ और आप देख सकते हैं। और ये जो लिपस्टिक है मेरी, ये मेरी स्विस ब्यूटी की है और ये बहुत प्यारी लिप पैलेट है, आप देख सकते हैं। और इसमें जो शेड है वो बहुत प्यारे हैं, तो मैंने लगाया। अगेन मैंने स्विस ब्यूटी का फिक्सर दिया है, आप देख सकते हैं गाइस फाइनल लुक। यह है ड्राई स्किन का फाइनल नॉर्मल मेकअप। आप देख सकते हैं कितना डोई और कितना शाइन लग रहा है गाइस।
तो अगर आज का वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिएगा। एंड ये मेकअप बिल्कुल ट्राई कीजिएगा गाइज। आप देख सकते हैं बिल्कुल सेटल मेकअप है और कितना शाइन कर रहा है फेस, एक शाइनिंग दे रहा है, आप देख सकते हैं। तो अगर आप ड्राई स्किन पे मेकअप करें तो आप ऐसे करेंगे तो आपका फेस भी इतना ही शाइन करेगा, आप देख सकते हैं। और ये कितना नॉर्मल मेकअप है और कितना अच्छा लग रहा है, आप देख सकते हैं। आप इसे नॉर्मली डे में, नाइट में कभी भी करके जा सकते हैं। तो देखते रहिए, सीखते रहिए एंड नॉलेज लेते रहिए। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट ट्यूटोरियल लेके नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।